आप अपनी समझ बदलो कोई आप के पास आई आप कौन है विभाद दिष्टी से कहना पड़ेगा पर मैं आतमा हूँ चौबिस घंटे आप के भीकर आतमा की अवाज धुन उठे मैं आतमा मैं आतमा मैं आतमा बोलना ना पड़े भीकर आतमा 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 जो सोचोगे होगा आज तक हम ने शरीर को महत्व दिया, समंधों को, सारे समंध किसके हैं? शरीर के हैं, परिवार बनता है, शरीर के लिए बनता है, रक्षा शरीर की होती है, माता पिता, बहन भाई, पति, पत्नी, बाब, बेटा, जो सारे समंध, तो समंद को तोड़ना है हमने रहना घर में पर उसको तोड़ना है असक की अटेच्चिमेंट तोड़ने है इस सबसे पहला सूत्र है यदि आपने इस भेद ग्यान की साधना को ये महावीर की साधना है आतम रमन को अपनाना है तो पहले इस समंद को तोड़ना ही होगा बहुत अठिन-कठिन है ये आसान काम नहीं है देखो समंद तोड़ करके कभी सोचो कि मैं अकेला रहा गया हूँ जंगल में हूँ कोई नहीं है कोई पास में नहीं है उसमें क्या स्थिति होती है किसकी याद आती है और कौन है वो किसको याद करके करोगे कौन साथ जाता है पहले जनब में कौन था आगे जनब में कौन आएगा पहले भी तुम आए मैं भी आया कहां से आए क्या समंद था और इस जनब ने जन्मों जन्मों तक हम ने उसको मातो दिया ये सारा अज्यान ये मोह, ये मिठ्यात इसको तोड़ना होगा ये बहुत बड़ी जंजीर है इसको तोड़ना होगा तो ये साधना के लिए आप क्यार है तोड़ने के लिए विचार करना, चिंतन करना हमारे जीवन में अनंत काल का दुख है चिहाम ने अपने को самजा कि मैं हूँ कान मैं शरीर नहीं हूँ मैं नहीं हूँ उसको भोगना पड़ेगा बर इज़ी समत्फ़ से आत्म विष्टी से भोगते हो तो अनंत कर्म की मिजदा कर लोगे और दुखी भोगोगे यह ध्यान किया है कि इवल दृष्टा भाव कितना कहने में सिंपल और बड़ा कठिन है ध्यान में कुछ भी नहीं करना मात्र दृष्टा देखो और जानो कि आप देखता है आपने भोजन किया आपने को देखा और जाना कितने सेकंड जाना सच सच बताओ आपने नाश्टा किया दपैर को भोजन किया चल किया आओ दृष्टा भाव रहा कितना रहा है बोलो पूछो अपने आप से कि एवल दो चार क्षण रहा होगा फिर भूल गए हुआ ना ऐसा ही हुआ ना मैं भूल जाता हूँ मैं आपको कोई असा नहीं कहता मात्र दृष्टा दृष्टा का मतलग यह आत्मा का सभाव है जितने क्षन जितने स्वांस तुम दृष्टा में रहे उतने क्षन तुम सभाव में रहे उतने क्षन धर्म में रहे उतने एक्षन तुमने कर्मों के नजिदा कर दी, यह साधना का फल है, तो इस साधना में जतने एक स्वांस, तुम मात दृष्टा, जैसे मैं अब सब को देखना हूं, देखने का मतलब इस आंखों से नहीं, आतम दृष्टी से, और अनभो कर रहा हूं, दृष्टा का मतलब आतम दृष्टी से देखना और जानने का मतलब अनभो करना, दृष्टा की तुम सब शुद्ध आतमा हैं, आतम दृष्टा, शरीर और आतमा के भ्यद को कर देता है, वो समझता नहीं रही है, यह पूर्ष है, तुम में आतम दृष्टी देखता है, अग्दी मैं सब में आत्मा दिश्टी देखता हुच्छ, तो मर बसकोई भी आए, तो मुसमें आत्मा के दर्शन करना, यह मस समझना, यह इस्त्री है, यह पुर्ष है, यह सुंदर है, यह सुंदर है, यह धनवान है, यह निर्धन है, यह मेरे नजदीक है, यह मेरे दूर है, यह मेरे समंधी है, यह मेरे नहीं, करते हैं नहीं करते हैं हम लोग, क्या करते हैं, यह करते हैं, तो यह कर्मों का बंदन है, यह तो शरीर का हो गया, आत्मा का सभा मात्र द्रश्टा, महावीर के पास कोई आता, रायपसेनी सुत्र, बद्तीस प्रकार का नाटक होता, कितने देवी देव का आपनी करते हैं, महाविर को जुरूरत भी नहीं, गेवता ने पूछा, मैं दिखाना चाहता हूं, महाविर मान हो गए, उसने दिखा दिया अपनी संपदा, महाविर शांत हो गए, माया समेट ली उन्होंने अपनी, इह हैं दृष्टा, जितने एक शन तुम दृष्टा में सिर्फिısı लीज़कत, वह बड़े धर्म हैं, जितने दर्म सबसे कथिम हो, ऊपवास कर लेना, मास कर लेना असान है, पर द्रष्टा में रहना, तमारी समेग ज्याताद्रिष्टा भाव की है, हमारा सादूपना ज्याताद्रिष्टा भाव का है, इह जो किर्याखे हैं, जो पुन्य का बंद होता है धर्म में कार्म नर्जिरा होती है समझ ली जिए ये वानी है महावीर की दरश्टा में कर्म नर्जिरा है और किरियाओं में कर्म का बंद है चैह पुन्य है चैह पाप है ये किरियाओं मैंने और आपने बहुत बार की जन्मों जन्मों में की पर मुक् मुझे स्वरग के सुक्ख नें चाहिए tonight विल में तशवीर राम की जब जरा गर्दन धुकाई देखिए दिल में तशवीर राम की जवजरा गर्दन धुकाई देखि presidente भीटर, देखो, जर्षन हो जायेंगे जब तुम दुम दिश्टा भाव में आहे वही तुमरा सभाव है वही आत्म है और वही परमात्मा है परमात्मा किसी मंदर, मस्जिद, गुर्डवारे में नहीं है यचो हम अलंबन लेते हैं तुम्ही आत्मा, तुम्ही प्रमात्मा, अप्पास्व प्रमप्प, आत्मा ही प्रमात्मा है, यह महावीर की वाणी है, पढ़ लिजिए, जब क्रोड आए, मान आए, माय आए, जोब आए, मात्र द्रष्टा, पुरिशार्ट कीजिए, हो जाएगा, पॉजिटिव सूली पर लटकाया जाता है वो क्या कहते हैं ओगार्ड फार्गिव देंग इस पीपल आर इन्नोसेंड ते दूनाट नो हो तू बहेवी दियादर महावीर के कानों में केले ठोके जाते हैं महावीर फिर भी उनके लिए भला सोचते हैं तो महारे पाम में कांटा लग जाये तो धन्यवाद देना कि कांटा ही लगा है कोई पिस्तौल से मार भी सकता था इस तरह से अपने जीवन को आपको भोजन ना मिले कोई बात में उपवास करने का अफसर मिल गया ऐसे हमेशा उसमें पॉजितिव लेना पॉजितिव का मतलब है कि एक गिलास है कोई कहते है आदा खाली है आदा भरा हुआ है अब बात तो वही है अब खाली को देखो कि तो खाली दिन दर आएगा भरा देखो कि तो भरा यह आदा भरा हुआ है यह आदा खाली है खाली पाले वो खाली लगता है भरे वाले को भरा लगता है जैसे मिट्टी के बिना घरा नहीं बनता सूत के बिना कपड़ा नहीं बनता धातू के बिना गहने नहीं बनते लकड़ी के बिना गाड़ी नहीं बनती बीज के बिना धान्य के पत्ती नहीं होती उसी तरह अन्य अनेक साधनों के बावजूद शुद्ध आत्मा के समर्ण के बिना मोक्ष की प्राप्ति नहीं होती मोक्ष की प्राप्ति करने तो शुद्ध आत्मा का समर्ण करना ही होगा शुद्ध आत्मा में रमन करना ही होगा सुद्ध आतम दिश्टी रखनी होगी इसलिए महावीर की धर्म में महावीर की प्रमप्रा में महावीर के दर्शन में सरहोच्य जो महत्व दिया गया है वह आतमा एक आतमा को आप आतम साथ कर लो तो प्रमातमा बन ज़ा होगे एक आतमा एक आत्मा एक तरफ और तीनों लोकों की संपधा एक तरफ कल्प विक्ष मिल जाए, काम देनों गाये मिल जाए, चीन का मनी रतन मिल जाए, चक्कर वर्तु का राज्य मिल जाए तो आत्म द्रिष्टी नहीं मिली तो क्या होगा? सब छुट जाएगा, स्वांस निकला, सब निकल जाएगा, और आत्म द्रिष्टी मिल गई, तो स्वांस भी तूट गया, वो आत्म द्रिष्टी से तुम अगले भाव में उच्छ स्थान पर जाओगे, और ज़िए आप रिज्जू है, सरल है, तो महाविदे में जाओगे, और प्रभू के दर्शन करोगे, कल्यान पत को प्राप्त कर लोगे, ये को जो आप स्वाध्याय करते हैं, शाफ्र पढ़ते हैं, ये बुद्धी का ग्यान है, बुद्धी का ग्यान इस भाव का है, पर नहीं, और आतम रमन आतम ग्यान पर अभाव में जागा, बुद्धी का ग्यान यही रह जाता है, जिसे आपने देखा कोई लोग बहुत बुद्धी मान होते हैं, बहुत शासर के ग्याता होते हैं, और वृद दवस्ता पे भूल जाते हैं, कुछ याद ही नहीं रहते हैं, बुद्धी का ग्यान है, कोई सादूं को देखो, बहुत संयम पालते हैं, अन्त मफसा दुखी हो जाते हैं, बुद्धी का ग्यान है, कि बुद्धी का ग्यान है, और बुद्धी का ग्यान है, और बुद्धी के साथ यदि आतम प्रिष्टी है, वो आतम प्रिष्टी साथ यह से अज़ नक्यान नहीं आत्म घ्यान प्रमंग नानंग तैयोदेया, वह ज्यान शासर का नहीं हैं, हम ने शासर का ग्यान समझ लिया और यहास्र पर्दना को ऑपके अच्छी बात ईए, उसे परभू के वाणी सुनने स्वाध॰ाय करना, यह गड़त नहीं है, यही ज़रूरी है, यही पत्थ दिश्टी देता है, बगवाल के वाणी सुनना, उनको फुणाना, उस पर शर्धा रखना, महानि भी महाविर कि आत्मधिष्टी गानि और क्या है? कोई सुत्र उठालो, उसमे आत्मा नहैं तो क्या काम एगा? कोई सुत्र लेगा? पहला सुत्धम्ों, the разм आत्मध्रम यह स्थानकवासी धर्म नहीं, तेरापंथी धर्म नहीं, मंदरमार्गी धर्म नहीं, हिंतु धर्म नहीं, जैन धर्म नहीं धर्मों मंग धर्म और धर्म की व्याक्या कि वत्थु सहाव धर्मों वस्तु का सभाव मल आत्मा का सभावी धर्म है आत्म शब्द साथ में आया आत्म धर्म वो धर्म जो आत्म धर्म है आत्म धर्म तुमरे साथ ही रहता है उसे जल का सभाव शीतलता है कितना गरम कर दो जल को वो शीतल ही रहे ऐसे ही धर्म वो धर्म आत्म धर्म मंगल है वो मंगर जो तुमारा अहिंकार, राग, देश जूर कर देटा है। ये साधना, ये आतम साधना शिवर की जो साधना है, वो बड़ी गजब की साधना है। ये हमारे जीवन की असली कमाई है, क्योंकि इससे हमें सुक, शांती और अनन्द का भरपूर खजाना भीतर से मिलता है। हम सभी सोभागेशाली हैं, जो आचारे भगवन की इस साधना शिवर में आकर के सुक, शांती और अनन्द का अनुभव करते हैं। प्यारी गुरुवाणी है, बड़ी ही सुहानी है। वो आत्मा जो निराकार है, जो मेरी विकार है, जो सुक्ष सम्रिद्धी से संपन्न है, परिपूरण है, वो तुम हो, देर दवार्थ, वो तुम हो। इसी में एक लंबा के रस्वांस लें, अरिहंत प्रमात्मा के चर्ण में अनन्द करते के तक यापत करें। एक और लंबा के रस्वांस, अरिहंत प्रमात्मा के चर्ण में नमन और गंदन, दोनों हाथों को आंखों पे ले जाए, हलका सस्परश, धीर यसी आंखे खोल सकते हैं। शिरी चत्तारी मंगलम, अरहंता मंगलम, सिध्धा मंगलम, साहु मंगलम, केवली पानतो धम्मो मंगलम, चत्तारी लो गुत्तमा, अरहंता लो गुत्तमा, सिध्धा लो गुत्तमा, साहु लो गुत्तमा, केवली पानतो धम्मो लो गुत्तमा, चत्तारी सरनं पवज्याम, आरहन्ते सरनम पवज्याम, सिद्धे सरनम पवज्याम, साहु सरनम पवज्याम, केवली पनतंधं मं सरनम पवज्याम चार शारान दुख हरन जगत में और नशर ना कोई होगा जो भगे प्रानी करे आराज उसका आजर अमर उसका सराही मंग प्रोग्राम स्पॉंसर बाई शिरी सुरेंद्र कुमार जैन, शिरीमती चंदन जैन, राहुल जैन, मनी जैन, तलाप्ती लो, जम्मु कश्मीर प्यारी गुरुवानी है, बड़ी ही सुहानी है